दास्तान-ए-काबुल में मरियम का किरदार निभाने वाली तुनिशा शर्मा अब हमारे बीच नहीं रही। महज 20 साल की उम्र में तुनिशा शर्मा ने बहुत कुछ अचीव किया है। जैसे इंडस्ट्री को इस बारे में पता चला, लोगों को यकीन कर पाना मुश्किल हो गया कि वो तुनिशा शर्मा जो अक्सर ही मुस्कुराया करती थी, हमेशा स्माइल करती थी, अब वो उनके बीच नहीं रही। तुनिशा शर्मा के को एक्टर और उनके बेस्ट फ्रेंड कंवर ढिल्लों को जैसे इस बारे में पता चला, वो तुरंत हॉस्पिटल पहुंचे। कंवर ढिल्लों को बहुत बड़ा सदमा लगा। उन्होंने ये भी कहा कि फिलहाल वो कुछ भी बोलने के हालत में नहीं है। तुनिशा शर्मा के साथ काम करने वाले पारस अरोड़ा ने कहा, जैसे ही उन्हें इस बारे में पता चला, उन्हें इस बात में यकीन नहीं हुआ। साथ ही उन्होंने कहा कि हम दोनों टच में नहीं थे, हम अपने अपने लाइफ में बिजी थे, लेकिन तुनिशा बहुत हैप्पी और एनर्जेटिक चाइल्ड थी। तुनिशा के इंटरनेट वाला लव के को एक्टर अभिनव कपूर ने कहा कि मुझे इस बारे में जिम में पता चला। मैं शूट से डायरेक्टली जिम में पहुंचा, वहां पर लोग ये बात कर रहे थे कि अली बाबा की एक्टर ने सुसाइड कर लिया। तब मैंने इंटरनेट पर चेक किया और फिर मुझे इस सैड न्यूज के बारे में पता चला। मुझे इस बात पर यकीन नहीं हो रहा था। जैसे ही मुझे इस बारे में पता चला, मैंने कंवर को कॉल किया। उस दौरान वो हॉस्पिटल में था, मैं भी हॉस्पिटल पहुंचना चाहता था, लेकिन उसने कहा कि अभी हॉस्पिटल मत आओ, यहाँ नहीं आ पाओगे, बहुत भीड़ है। साथ ही काम्या पंजाबी इस पर रिएक्ट करते हुए लिखती है, what is wrong with today's generation, थोड़ी तो हिम्मत रखो to deal with your issues, your problem. Give up करना बहुत आसान होता है। प्लीज ये सारे स्टेप लेने से पहले अपने पेरेंट्स के बारे में सोचो। वैसे तो इंडस्ट्री में ज्यादातर लोग फिलहाल इस हालत में नहीं है कि इस पूरे इंसिडेंट पर रिएक्ट करें। वेल, आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइए और साथ ही टेलीविजन से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।